मेरे प्यारे व्यूवर्स, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट कर लीजिए जाके। और अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते टाइम घंटी ज़रूर बजा देना कि जब भी मैं ऑनलाइन आऊँ आपके फ़ोन की भी घंटी बज जाए।
और मेरे प्यारे चटोरे, कैसे हैं आप सब? होप आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक यूनिक सैंडविच जो बहुत ही यमी, डिलीशियस और बहुत ही टेस्टी लगती है, छोटे बड़े सबको ही पसंद आती है। तो ये अंग्रेज़ सैंडविच है, पर हम इसको बना देंगे पूरी तरह से इंडियन। ये रेसिपी बहुत ही इजी है और बहुत यूनिक है। फ्रेंड्स, ये मेरी गारंटी है कि आप एक बार ये सैंडविच बनाओगे तो बार बार यही सैंडविच बनाओगे। तो आइए बनाना शुरू करते हैं Flora's Kitchen की तरफ। ये रेसिपी बनाने के लिए हमको चाहिए खीरा। यहाँ मैंने खीरा, गाजर, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और टमाटर, ये सारी चीज़ें ले ली है। उसको चॉपर में चॉप कर लिया है, छोटा-छोटा फाइन चॉप कर लिया है। सबसे पहले मैंने पत्ता गोभी ऐड कर दी है, फिर थोड़े से शिमला मिर्च, गाजर, थोड़ा खीरा और टमाटर है वो भी ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे वेजिटेबल्स जो हेल्दी होते हैं वो सारे मैंने ऐड कर दिए हैं। तो हम तो रहे इंडियन, इसलिए हम इसमें थोड़ी सी डालेंगे सैंडविच को चटपटी करने के लिए ग्रीन चटनी। यहाँ पर मैंने ग्रीन चटनी और एक चम्मच मैंने आम, कच्चा आम है उसकी पेस्ट मैंने ऐड कर दी है। अब हम ऐड करेंगे इसके अंदर सॉसेस। यहाँ पर मैंने ड्रेसिंग का सॉस लिया है और यहाँ पर मैं ऐड करूँगी मेयोनीज़, ये मेयोनीज़, और साथ में ऐड करूँगी पिज़्ज़ा का जो टॉपिंग सॉस होता है वो ऐड करूँगी और थोड़ा सा चाट मसाला। तो ये सारी चीज़ें हम मिक्स करेंगे। उससे पहले हम ग्रीन चिल्ली नहीं डाल रहे हैं तो इसके अंदर मैंने ऐड कर दी है ब्लैक पेपर। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक बार चेक कर लेंगे कि इसकी क्वांटिटी, थिकनेस कैसी लग रही है। तो इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे हम टोमेटो सॉस। टोमेटो सॉस मैंने दो टेबलस्पून लिया है। ये ऐड करने के बाद थोड़ा सा हम मेयोनीज़ और डालेंगे जिससे क्रीमी टेक्सचर इसका आए और बहुत ही यमी लगे। साथ में ही ऐड करूँगी अमूल का चीज़ सॉस, ये बहुत ही अच्छा लगता है और मैंने इसको ऐड कर दिया है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे क्योंकि ये बहुत ही अच्छा और यूनिक टेस्ट होगा इसका। हमारा सैंडविच का मसाला है वो बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम लेंगे ब्रेड। ब्रेड के ऊपर हम मक्खन लगाएंगे। यहाँ पर अमूल बटर था मेरे पास तो मैंने ये सारी ब्रेड पर लगा दिया है अमूल बटर। अब हम क्या करेंगे, एक ब्रेड को लेंगे और मसाला हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है तो हम इसके ऊपर थोड़ा स्टफिंग ऐड करेंगे। आप चाहो तो कम या ज़्यादा जैसे भी आपको पसंद हो वैसे आप इसकी फीलिंग कर सकते हो। ऐसे करके एक एक ब्रेड पे लगा के आपको तैयार कर देना है सैंडविच के लिए। अब बाकी की सैंडविच है, वो भी ऐसे ही हम रेडी कर देंगे। फ्रेंड्स, ये हम सैंडविच बना रहे हैं, वो भी अंग्रेजी सैंडविच। तो अंग्रेजी सैंडविच में चीज़ के बिना मज़ा नहीं आता। तो हम इसके ऊपर ऐड करेंगे टॉपिंग के लिए मोज़रेला चीज़। उससे हम गार्निश कर लेंगे सारी सैंडविच पर। और इसको हम कवर कर देंगे ब्रेड के साथ। ब्रेड पे हमने बटर लगा रखा था ना, वो हिस्सा हमको ऐसे कवर करना है सैंडविच के ऊपर। और ऊपर से हम थोड़ा सा और लगा देंगे अमूल बटर। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। फ्रेंड्स, यहाँ हम कुछ सैंडविच बेक करेंगे और कुछ सैंडविच तवे पे सेकेंगे, क्योंकि हर एक के घर में ना ही टोस्टर होता है, ना ओटीजी होता है। तो यहाँ पर मैं तवे पर भी सेकूँगी। तवे पर भी बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही अच्छा टेक्सचर सैंडविच का आता है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, अब हम इसको पलट देते हैं। पलटने के बाद आप देखिए, इसका कलर कुछ ऐसा हो गया है, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी लग रही है। तो एक एक करके सारी सैंडविच को हम तवे से उतार लेंगे और बाकी जो हमने ओटीजी में रखी है वो सैंडविच भी हमारी रेडी हो गई है। सैंडविच को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम आपको कट करके भी दिखाते हैं कि बाहर से कितना क्रिस्पी लग रहा है और अंदर से एकदम यमी लग रहा है, जो मुँह में ही खाते ही घुल जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए हमारी सैंडविच बिल्कुल रेडी हो गई है। आप बाज़ार में लेने जाओगे तो बहुत ही महंगी ये सैंडविच मिलेगी और इंडियन और इंग्लिश ये दोनों तड़का आपको साथ में नहीं मिलेगा। तो आप घर पर ज़रूर ट्राई करिए, हेल्दी रहिए, खुश रहिए और अपनी लाइफ में आगे बढ़िए। मुझे सपोर्ट करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन सारे ऑल कर दें और अपने फ्रेंड्स फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले मंगलवार को एक नई इजी और हेल्दी रेसिपी के साथ। Thanks for watching. Stay connected with Flora's Kitchen.